Unacademy. Let's crack it.
पादप की आकारिकी, मॉर्फोलॉजी ऑफ प्लांट्स, ठीक है, ये हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, जीवों के वर्गीकरण के अंतर्गत, जीवों का वर्गीकरण जो हम पढ़ रहे थे उसके अंतर्गत हमने पादप जगत हमने कंप्लीट कर चुका है, ठीक है। तो पादप जगत पूरा करने के बाद मैं इस निर्णय पे पहुंचा हूँ कि हम पादप से संबंधित और चीज़ें भी यहाँ पे पढ़ लेते हैं। इसके बाद क्योंकि हमको पढ़ना है जंतु जगत, ठीक है, जंतु जगत के बारे में पढ़ेंगे। तो जंतु जगत के बारे में पढ़ने से पहले मैंने मैं ये चाह रहा हूँ कि हमने पादप जगत के बारे में बहुत सारे बेसिक्स कंप्लीट कर चुके हैं। यदि पादप जगत के बारे में ही हम आगे और पादप के बारे में और बाकी जानकारी हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं तो ये हमारे लिए अच्छा होगा, आपके लिए भी और मेरे लिए भी, क्योंकि जब मैं इसको पढ़ाऊँगा तो मुझे बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहेगी जो मैं स्किप कर दूंगा क्योंकि मैंने उसे पढ़ा चुका हूँ और आप भी उसे पढ़ चुके हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें, इससे टाइम बचेगा और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे हो जाएगी, जैसे कि मैंने आपको बताया। और इसके बाद हम पढ़ लेंगे जंतु जगत, ठीक है। जंतु जगत जब पढ़ेंगे तो जंतु जगत के अंतर्गत फिर आ, हम जो जो जीव उसमें है उसके बाद में हम मानव के बारे में पढ़ने वाले, ठीक है। मानव के जो भी तंत्र हैं, ठीक है, श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र, इस प्रकार बहुत सारे तंत्र हैं जो जो हमको पढ़ने हैं। और ये सारी चीज़ें हम इस इस क्रमबद्ध तरीके से चलेंगे तो मुझे लगता है कि हम बहुत ही आसानी से हमारा बायोलॉजी का सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे, ठीक है। और ये MPPSC 2020 के मुख्य परीक्षा के पाठ्यक्रम के अनुसार ये चल रहा है, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं इसको। पादप की आकारिकी यानी मॉर्फोलॉजी ऑफ प्लांट्स के अंतर्गत जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं उनको बता देता हूँ। परिचय हम पढ़ेंगे यहाँ पे, पादप विविधता, प्लांट डाइवर्सिटी हम देखने वाले हैं, अनावृत बीजी जिम्नोस्पर्म के बारे में बात करेंगे, आवृत बीजी एंजियोस्पर्म के बारे में बात करेंगे, और आवृत बीजी के प्रकार एक बीजपत्री, द्विबीजपत्री। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे पुष्पी पादप के विभिन्न भाग, different parts of the flowering plant, जड़, तना, पत्ती, पुष्प, फल, छाल, ठीक है, root, stem, leaf, flower, fruit और बार्क, इतनी सारी चीज़ें हमको डिस्कस करना है। Unacademy लेकर आया आपके लिए फ्री प्लान्स, और फ्री प्लान्स में क्या मिलने वाला है, 500 से ज़्यादा Free Live Classes यहाँ पे हो रही है हर वीक, और एमपी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे लिया जा रहा है, 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और डेली और weekly free live mock test चल रहे हैं और पेपर एनालिसिस कराया जा रहा है डेली, ठीक है। और यहाँ पे Free Live Classes हो रही है चार डिफरेंट एग्जाम को कवर करते हुए, MPPSC prelims, MP police constable, MPSI, MP jail प्रहरी। फ्री लाइव क्विज बीस हज़ार से ज़्यादा प्रश्न कवर कराया जा रहा है हर सब्जेक्ट के। और जो डेली T20 series चल रही है, T20 series मतलब 20 क्वेश्चन रहेंगे, 20 मिनट में आपको आंसर देना है, और इसके बाद ही यानी ये 8 बजे से चलती है, इसके बाद यानी 8:30 बजे इसका एनालिसिस होगा, सोमवार से शनिवार तक ये सीरीज चलती है और इसका एनालिसिस टॉप एजुकेटर्स के द्वारा होगा।
MPG के एंड Current Affairs की फ्री रिवीजन कैंप यहाँ पे चल रहा है और ये टॉप एजुकेटर्स द्वारा ये चलाया जा रहा है 20 से लेकर 22 दिसंबर तक। बेनिफिट्स ऑफ प्लस subscription, यदि आप प्लस subscription लेते हैं तो इतने यहाँ पे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। कंप्लीट सिलेबस बैचेस है यहाँ पे वीकली मॉक टेस्ट के साथ। चार डिफरेंट प्रकार के सुविधाएं यहाँ पे मिलने वाली। दस फाउंडेशन, दस मंथ का फाउंडेशन बैच है MPPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए, जो कि डेडिकेटेड आंसर राइटिंग कराई जाएगी यहाँ पे हर वीक, ठीक है। हर वीक में अलग अलग सेशन यहाँ पर रहेंगे और दो ईयर्स का फाउंडेशन बैच है MPPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए, जो कि डिज़ाइन किया गया है स्पेशली जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है, यानी जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है उनके लिए। 120 दिन का टारगेट बैच है यहाँ पे MPPSC प्रीलिम्स हर मंथ ये लॉन्च किया जा रहा है। तीन मंथ का, तीन मंथ का बैच है ये अदर एमपी एग्जाम के लिए, MP forest service, MP police constable, MP SI और एमपी लेबर इंस्पेक्टर, जो कि लॉन्च किया जा रहा है हर मंथ। साथ ही साथ आपको बता दूं इसमें 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर पढ़ा रहे हैं जो कि डेली Live Classes लेते हैं। 2500 से ज़्यादा Live Classes यहाँ पे हर महीने चल रही है, covering all subject for preparation of MP, MP के सारे एग्जाम और डेडिकेटेड है ये डाउट क्लियरिंग सेशन। यहाँ पे बाइलिंगुअल होंगे, हिंदी और इंग्लिश की यहाँ पे क्लासेस होगी और नोट्स प्रोवाइड कराएंगे टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे डेली प्रैक्टिस कराए जा रहे हैं, ठीक है, सभी सब्जेक्ट को मिला करके। दस मंथ का फाउंडेशन बैच में आप 22 दिसंबर से ही शुरू होने वाला है, आप, आप इसमें ज्वाइन हो सकते हैं और 10 मंथ के फाउंडेशन बैच में सारे सब्जेक्ट यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। टॉप एजुकेटर्स के बैच में आप शामिल हो सकते हैं। लक्ष्य MPPSC एसआई जो तीन महीने का फाउंडेशन बैच है एमपीएसआई के लिए, आप इसमें भी एनरोल हो सकते हैं और ये 21 दिसंबर से शुरू हो रहा है। लक्ष्य एमपीएसआई का जो बैच है उसमें इतने सारे सब्जेक्ट कवर होने, यानी सभी सब्जेक्ट यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं। तीन मंथ, थ्री मंथ्स का फाउंडेशन बैच है यहाँ पे एमपीएसआई के लिए। आपको करना क्या होगा, आपको Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और प्लस subscription में जाकर गेट सब्सक्राइब, गेट सब्सक्राइब करना पड़ेगा और जो रेफरल कोड यहाँ पे दिया जाएगा आपको यूज़ करना है SARKAR10 और अपने अनुसार एक महीने, तीन महीने, छः महीने और बारह महीने के अनुसार ये आप प्लान ले सकते हैं और अपने जो टॉप एजुकेटर्स है उसमें एनरोल कर सकते हैं। Download Unacademy app now to crack MP exam and Vyapam exams. Let's crack it. पौधों का एक मुख्य भाग होता है तना, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आप यहाँ देख सकते हैं पुष्पी पादप के विभिन्न भाग में हम यहाँ पर देख रहे हैं तना के बारे में, ठीक है। ये तना, ये है तना, ठीक है, ये तना है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तना क्या होता है? तना को इंग्लिश में हम बोलते हैं स्टेम। क्या बोलते हैं? स्टेम। पौधों, पौधे का ऐसा भाग जो प्रांकुर प्लूम्यूल से निर्मित होता है तना या स्टेम कहलाता है। ये देखिए बीज में, बीज से ये दो, दो चीज़ें निकलती है, ये बीज है कोई, ठीक है, बीज में से एक तो ये निकलता है ऊपर और ये के नीचे, ये होता है रेडिकल, रेडिकल, ठीक है, जो जिससे जड़ें बनती हैं, और ये होता है प्लूम्यूल, ठीक है, प्लूम्यूल से यानी प्रांकुर से, प्रांकुर से बनता है तना, इससे बनता है तना, ठीक है। तो ये पौधे का ऐसा भाग जो प्रांकुर यानी प्लूम्यूल से निर्मित होता है तना या स्टेम कहलाता है। यह भूमि के गुरुत्वाकर्षण के विपरीत, ठीक है, यहाँ पे कुछ चीज़ें आएगी आपको गुरुत्वाकर्षण के विपरीत और प्रकाश की ओर वृद्धि करती हुई या प्रकाश के विपरीत वृद्धि करती हुई, इस तरीके से चीज़ें आएगी। तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्योंकि आप पहले भी पढ़ चुके हैं गुरुत्वाकर्षण के विपरीत यानी ऊपर की ओर। जो ग्रेविटेशन कहाँ लगता है, अंदर की ओर, नीचे की ओर, ठीक है, नीचे की ओर लगेगा। ये ये है भूमि, ठीक है, ये भूमि है और भूमि से नीचे की ओर लगेगा ग्रेविटेशन। तो ग्रेविटेशन के आ, के विपरीत, ग्रेविटेशन के विपरीत यानी ऊपर की ओर, ये जो तना होता है ग्रेविटेशन के विपरीत एवं प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। प्रकाश मान लीजिए यहाँ सूर्य है, यहाँ तो ये प्रकाश इस वाले एरिया में, ये भूमि है, ठीक है, भूमि के नीचे प्रकाश नहीं होगा, ये प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। जो तना होता है प्रकाश की ओर वृद्धि करता है, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण के विपरीत एवं प्रकाश की ओर वृद्धि करता है। तने पौधे को दृढ़ता यानी कठोरता जो रहती है, ठीक है, कठोरता प्रदान करते हैं और शाखाओं यानी ब्रांचेस, पत्तियों, पुष्पों, लीफ एंड फ्लावर्स का निर्माण करते हैं। किस किस का निर्माण करते हैं? शाखाओं, पत्तियों और पुष्पों। इंग्लिश में बात करें तो ब्रांचेस, लीव्स और फ्लावर्स का ये निर्माण करते हैं जो तना रहते हैं वो, ठीक है। यह धनात्मक प्रकाश प्रकाश प्रकाशानुवर्त यानी ऊपर की ओर वृद्धि करने वाले, प्रकाश की ओर वृद्धि करने वाले होता है, जो जड़ों द्वारा अवशोषित जल को पादपों के अन्य भागों तक पहुंचाता है। जो तना होता है, देख देखिए ये जो भाग है इसका, ठीक है, जो पुष्प का भाग है, जड़ द्वारा जल होता है, ठीक है, जड़ जलों द्वारा जो आ, मतलब जड़ द्वारा जो जल अवशोषित किया जाता है उसको जो तना क्या करता है, पौधों के अन्य भागों में पहुंचाता है। ये इसका कार्य होता है, ठीक है, जड़ों द्वारा अवशोषित जल को पादपों के अन्य भागों में पहुंचाता है जो तना होता है वो, ठीक है, ये इसका कार्य होता है। आगे देखते हैं तने के विशेष लक्षण, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है इसके, स्टेम्स के, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टेम्स। तने के शीर्ष पर उपस्थित कलिकाएं यानी जो बड्स है, कलिकाएं यानी बड्स जो है पौधों की लंबाई में वृद्धि करती है, ठीक है। तने के शीर्ष में उपस्थित जो कलिकाएं रहती है वो वो क्या करती है, ये जो बड्स है, ये कलिकाएं जो रहती है वो पौधों की पौधों की लंबाई में वृद्धि करती है। यह पौधों पौधे का आरोही भाग है, आरोही मतलब असेंडिंग, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ता हुआ बढ़ता हुआ भाग है जो सामान्यतः भूमि के ऊपर प्रकाश की ओर विकास करते हैं। भूमि के ऊपर, ये भूमि है, भूमि से भूमि से ऊपर प्रकाश की ओर, ये सनलाइट इधर से आएगा तो प्रकाश की ओर ये विकास करते हैं, ठीक है, इस प्रकार से ये इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है दूसरे नंबर का। और इनमें शाखा यानी ब्रांचेस, पत्तियां, लीव्स एवं पुष्प फ्लावर्स निकलते हैं। इसी से क्या निकलते हैं, शाखाएं निकलती है, पत्तियां निकलते हैं और पुष्प निकलते हैं, यानी ब्रांचेस, लीव्स और फ्लावर्स निकलते हैं। बड़े तनों में पर्णरहित यानी क्लोरोफिल अनुपस्थित होता है। जो बड़े तने होते हैं उसमें पर्णरहित या फिर इंग्लिश में से बोलते हैं क्लोरोफिल अनुपस्थित रहता है, ठीक है। तो इसके विशेष लक्षण हैं। अब हम बात करते हैं तनों के प्रकार की, टाइप्स ऑफ स्टेम। ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, वायवीय तने, अर्धवायवीय तने और भूमिगत तने, ठीक है। इसमें फर्क क्या है देख लीजिए। वायवीय तने यानी जिनका तना वायु में होता है, यानी जड़ इसकी जमीन में है और तना है वायु में, ठीक है, पूर्णतः इसका वायु में होता तना, ये होते हैं वायवीय तने यानी एरियल स्टेम इसको इंग्लिश में बोलेंगे। और दूसरा है अर्धवायवीय तने, सब एरियल स्टेम, यानी इसका जो तना है आधा जमीन में है और आधा कहाँ है, आधा वायु में है, इसको बोलेंगे अर्धवायवीय तने, सब एरियल स्टेम। और तीसरा है भूमिगत तने, ठीक है, जैसे आ, जैसे हम बात करें भूमिगत तने की, जैसे आलू हो गया, ठीक है, आलू, अदरक वगैरह, इस प्रकार के जो पौधे होते हैं, इसमें इसमें जो तना होता है वो भूमिगत तने होते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम्स होते हैं। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो वायवीय तने एरियल स्टेम्स है वो ज़्यादातर पौधे यानी 95% से ज़्यादा पौधे वो वायवीय तने वाले होते हैं, ठीक है। बाकी जो बच्चे कुचे हैं अर्धवायवीय तने और भूमिगत तने के अंतर्गत आते हैं। अर्धवायवीय तने के अंतर्गत हम जैसा देखते हैं दूब, दूब पौधा, ठीक है, दूब, दूब पौधा या दूब घास इसे बोलेंगे, ठीक है, दूब घास जो पूजा में हम यूज़ करते हैं, उसको लोटे के अंदर या फिर पानी में ऐसे डाल के ऐसे छिड़कने का काम आता है, आपने देखा होगा वो इस प्रकार से रहती है कि उसको बांध के हम जब पूजा वगैरह करते हैं तो वहाँ पे ऐसे छिड़कने का काम आता है, जो पानी रहता है, जो गंगा जल वगैरह फिर जो भी जल रहता है आपके पास, उसको छिड़कने का काम आता है। तो वो एग्जाम्पल है अर्धवायवीय तने का, ठीक है। और भूमिगत तने का हमने देख लिए। और वायवीय तने तो 95% से ज़्यादा, जैसे आम है, जाम है, जामुन, इस प्रकार से जो ये जो तने वाले जो वृक्ष हैं इसमें वायवीय तने होते हैं, एरियल स्टेम होता है, ठीक है। जानेंगे एक एक करके सभी के बारे में और डीप में। भूमिगत तना यानी अंडरग्राउंड स्टेम के अंतर्गत हम देखेंगे तने का वह भाग जो सुषुप्त यानी डॉर्मेंट अवस्था में भूमि के अंदर रहता है, भूमि के अंदर रहता है, भूमिगत तना कहलाता है, ठीक है। ये भूमि के अंदर रहता है ये तना, यह कहलाएगा भूमिगत तना। कुछ पौधों में भूमिगत तने भोजन के संचय यानी फूड स्टोरेज का कार्य करते हैं। क्या करते हैं? फूड स्टोरेज यानी भोजन के संचय का कार्य करते हैं। इन तनों में पर, पर्ण पर्व संधियाँ और पर्णकलिका यानी नोट्स और इंटरनोड्स, नोट्स और इंटरनोड्स, ठीक है, इंटरनोड्स। मैंने आपको उस वाले एग्जाम्पल में समझाया था, आप इसको गन्ने वाले एग्जाम्पल एग्जाम्पल आसानी से समझेंगे, ठीक है। ये गन्ने, ये गन्ना है और यहाँ पे इसकी जड़ें हैं, यहाँ पे ये देखिए ये नोट्स है, ठीक है। ये ये जो नोट्स आप देख रहे हैं, ये जो गैप यहाँ पे दिख रहा है नोट्स, ठीक है, ये है नोट्स। और नोट्स के बीच का जो अंतर है वो उसको कह उसको कहते हैं इंटरनोड्स, ठीक है। उसके बीच का अंतर क्या कहते हैं? इंटरनोड्स, ठीक है। तो इस प्रकार से ये रहते हैं। इन तनों में, तनों की जो खास बात वही होती है कि इसमें नोट्स और इंटरनोड्स होते हैं, ठीक है। परसंधि और पर्णकलिका यहाँ पे होती है, नोट्स और इंटरनोड्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो अदरक है, ये अदरक और ये हल्दी वगैरह है, इसमें नोट्स और इंटरनोड्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। नोट्स और इंटरनोड्स, ये नोट्स और इंटरनोड्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, तो ये हो जाएंगे तने, ठीक है। उदाहरण के लिए हल्दी, अदरक, प्याज और लहसुन, इन चारों में यहाँ पे भूमिगत तने होते हैं, ठीक है। अब भूमिगत तने के रूपांतरण को हम देख लेते हैं। मॉडिफिकेशन ऑफ अंडरग्राउंड स्टेम, भोज्य पदार्थों के संचय के कारण ये फूटकर मोटे और मांसल फ्लैशी हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं? मोटे और फ्लैशी हो जाते हैं या मांसल हो जाते हैं। तने आकार एवं भूमिगत स्थिति के आधार पर निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। इसके आधार पर आकार और भूमिगत स्थिति के आधार पर निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। पहला है प्रकंद, दूसरा है स्तंभ कंद और शल्क कंद और घन कंद, ठीक है। ये चार प्रकार के हम यहाँ पे देखने वाले हैं। पहला है प्रकंद, इसको इंग्लिश में बोलते हैं राइजोम, ठीक है। इंग्लिश में ज़्यादातर ही पूछा जाता है प्रकंद या फिर राइजोम में। ये मोटे एवं श्यान प्रोस्ट्रेट तने होते हैं जो मिट्टी के सतह के नीचे क्षैतिज हॉरिजॉन्टली रूप में वृद्धि करते हैं। <coughs> सॉरी, किस प्रकार से वृद्धि करते हैं? क्षैतिज रूप में, हॉरिजॉन्टली। जैसे ये है, ठीक है, ये क्षैतिज है, ये ऊर्ध्वाधर है, ठीक है। ये इस प्रकार से मैथमेटिक्स में हम पढ़ते हैं, जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री उसमें ये होता है ऊर्ध्वाधर और ये होता है क्षैतिज, ठीक है। तो क्षैतिज मतलब ये हॉरिजॉन्टली वृद्धि करते हैं, मतलब ऐसे फैलेंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से फैलते हैं। यहाँ पे देखिए ये अदरक में देखिए, ठीक है, ये इस प्रकार से फैलेंगे, इस प्रकार से, इस प्रकार से फैलते हैं, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टली वृद्धि करते हैं। इसमें सिरे पर उपस्थित अग्रग्रस्त अग्रग्रस्त जो कलिकाओं यानी एक्सियल बड्स रहते हैं, ठीक है, एक्सियल यानी अक्षीय जो बड्स है, उसके कारण यह शाखा रहित या फिर शाखायुक्त दोनों हो सकती है, शाखा रहित या फिर शाखायुक्त दोनों ही हो सकते हैं। कभी-कभी इनकी निचली सतह पर पतली सी अपस्थानिक जड़ें, एडवेंटिशियस रूट्स, इस इनकी जो निचली सतह है यहाँ पे अपस्थानिक जड़ें यानी एडवेंटिशियस रूट्स जो है वो विकसित हो जाती है। अदरक यानी जिंजर इंग्लिश में बोले, हल्दी, टर्मरिक, केला आदि प्रकंदों के उदाहरण, प्रकंदों यानी राइजोम्स के उदाहरण है, ठीक है। ये अदरक, हल्दी और केला, ठीक है। अगला है स्तंभ कंद यानी स्टेम ट्यूबर इंग्लिश में से बोलेंगे, इसका उदाहरण है आलू। देखेंगे इसके बारे में क्या है। ये भूमिगत तने भोज्य पदार्थों के संग्रहण के कारण शीर्ष भाग पर फूल फूलकर मोटे हो जाते हैं। ये आलू जो रहते हैं शीर्ष भाग में फूल के किस प्रकार से हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं। इनकी सतह पर अनेक गड्ढे होते हैं। आपने देखा होगा इस प्रकार से कई गड्ढे यहाँ पे होते हैं, अनेक सतह, इसकी सतह पर अनेक गड्ढे होते हैं जिन्हें आंख या आइस कहा जाता है। इन्हें क्या कहा जाता है? आइस, ठीक है, आइस है फिर आंख, आंख इन्हें कहा जाता है। प्रत्येक आंख पर शल्कपत्र और प्रसुप्त कलिकाएं यहाँ पे होती है। इन्हीं कलिकाओं के माध्यम से वायवीय यानी एरियल शाखाएं उत्पन्न होती है, ठीक है। जो एरियल शाखाएं जो रहती है इस प्रकार से ये जो कलिकाएं यहाँ पे, यहाँ पे वायवीय कलिकाएं यहाँ पे उत्पन्न होगी, ठीक है। वायवीय शाखाएं उत्पन्न होगी, कलिकाएं बोल रहा सॉरी, शाखाएं, वायवीय शाखाएं यहाँ पर उत्पन्न होगी। जिन पौध जिन पौधों से कंद निर्मित होता है, और यहाँ पर समझने की बात है, जिन पौधों से कंद निर्मित होता है वह मृत हो जाता है, परंतु बचा हुआ कंद नए पौधों को जन्म देता है, जैसे आलू, ठीक है, आलू इसका एग्जाम्पल है स्तंभ कंद का, स्टेम ट्यूबर का। ये जड़ है यहाँ पे आलू की रूट्स, स्तंभ कंद ये है ट्यूबर, ठीक है। इस प्रकार से यह है तना और यह है शाखा शूट, ठीक है। तो इस प्रकार से स्तंभ कंद का हमने एग्जाम्पल और, और डिस्क्रिप्शन यहाँ पे देखा। अगला है शल्क कंद, अगला है शल्क कंद, इसको इंग्लिश में बोलते हैं बल्ब।
इस प्रकार का तना बहुत छोटा, शॉर्ट एवं चपटा फ्लैटेंड होता है और जो उग कर कभी भी जमीन, कभी भूमि पर नहीं आ पाता, ठीक है। ये सामान्यतः बहुत से छोटे छोटे शल्क पत्रों यानी स्केली लीव्स, ये बहुत छोटे छोटे शल्क पत्र रहते हैं, ये इस प्रकार से शल्क पत्र है, ये इस प्रकार से जो है, ठीक है, शल्क पत्र ये जो है आप देख रहे हैं यहाँ पे शल्क पत्र, ये रेड रेड में जो आकृति है, शल्क पत्र से निर्मित होते हुए जल एवं भोज्य पदार्थों का संग्रहण करके मांसल या फिर फ्लैशी हो जाते हैं। इन तनों की बाह्य परत शुष्क शल्क पत्र की तरह होती है और जो आंतरिक परत में स्थित मांसल पत्तियों की रक्षा करते हैं। इन जड़ों के आधार पर अवस्थानिक जड़ों के कुछ कुछ गुच्छे विकसित होते हैं। उदाहरण के लिए देखते हैं हम लहसुन और प्याज। लहसुन और प्याज शल्कंद के उदाहरण है, ठीक है, लहसुन और प्याज यानी बल्ब के उदाहरण यहाँ पे, ठीक है, शल्कंद या फिर बल्ब इसको इंग्लिश में बोलेंगे। अगला है घनकंद यानी कोर्म इसको इंग्लिश में बोलेंगे। यह वास्तव में प्रकंद राइजोम का संघनित कंडेंस्ड रूप है जो भूमि के नीचे ऊर्ध्वाधर दिशा में वृद्धि करता है। यहाँ पर देखिए जो प्रकंद है, राइजो प्रकंद वाला जो हमने देखा था यहाँ पे, इसका इस इसी का क्या है, ये इसी का संघनित रूप है जो भूमि के नीचे ऊर्ध्वाधर दिशा में वृद्धि करता है। इसके कुछ पौधे अधिक मात्रा में तने के आधार पर भोज्य पदार्थ का संचयन करते हैं और जिसके परिणाम स्वरूप पौधे के आकार पौधे के आधार अत्यधिक मोटे हो जाते हैं। इसे घनकंद कहते हैं। पौधे के जो आधार है वो अत्यधिक मोटे हो जाते हैं, इसको क्या बोलेंगे, घनकंद, कॉर्म, ठीक है, ये कॉर्म इसको इसको बोलेंगे। ये शल्कपर्ण है, स्केल स्केल लीफ से है और ये गांठ है यानी नोट्स है, ठीक है, नोट्स। शल्क पत्रों के कक्ष में कक्ष कलिकाएं उपस्थित होती हैं और आधार से अवस्थानिक जड़ें विकसित होती हैं। उदाहरण के लिए हम देखते हैं अरबी और जिमीकंद, अरबी और जिमीकंद इसके उदाहरण है घनकंद के। अगला है अर्धवायवीय तना, ये सब एरियल स्टेम हम देखेंगे। जब किसी तने का आंशिक भाग भूमि और शेष भाग वायु में होता है तब ऐसे तने अर्धवायवीय तने कहलाते हैं, ठीक है। इसमें आधा भाग, आधे जो आधा जो भाग है तने का आंशिक भाग भूमि में रहेगा और शेष भाग कहाँ रहेगा, वायु में, तब ऐसे तने अर्धवायवीय तने कहलाते हैं। इनके पौधों में वर्धी प्रजनन यानी वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के माध्यम से नए पौधों का निर्माण होता है। वर्धी प्रजनन के माध्यम से नए पौधों का निर्माण होता है जिन्हें विसर्पी या क्रीपर्स कहा जाता है। क्या कहा जाएगा, विसर्पी या क्रीपर्स। अर्धवायवीय तने के रूपांतरण हम देख लेते हैं, modification of sub aerial stems. Runner यानी उप ऊपरी ऊपरी भूस्तरी, ठीक है। इस प्रकार के तने लंबे, लॉन्ग, पतले, थिन एवं कमजोर, वीक होते हैं। जो इस प्रकार के जो तने यहाँ पर देखिए ये क्या होता है, लंबे होते हैं, पतले होते हैं और कमजोर होते हैं, यानी लॉन्ग, थिन और वीक होते हैं, जो भूमि के ऊपर ऊपरी सतह के समांतर रूप में फैले रहते हैं। जो भूमि के ऊपर क्या है, ये समांतर रूप में फैले, ठीक है। ये ये जो तने हैं भूमि के ऊपर समांतर रूप में फैले रहते हैं। इनके तनों में उपस्थित पर्ण पर्व संधियों यानी इंटरनोड्स के ऊपरी एवं निचली सतह से क्रमशः शाखाएं, ब्रांचेस व अवस्थानिक जड़ें विकसित होती हैं।
इनके नोट्स है, ठीक है, सॉरी जो इंटरनोड्स है, इंटरनोड वाले एरिया से क्या क्या होता है, इंटरनोड्स के ऊपरी और निचली सतह से शाखाएं, ब्रांचेस और अपस्थानिक जड़ें विकसित होती हैं। ये शाखाएं और नीचे अपस्थानिक जड़ें विकसित होती हैं। जैसे हम देखते हैं दूब घास, एक्सोनोपस, ठीक है, मर्सीलिया आदि इसके उदाहरण है रुनर के, रनर या रुनर इसको बोलेंगे। तो ये दूब घास आप, आप ज़्यादातर ये याद रख सकते हैं, जो पूजा में हम पानी वगैरह छिड़कने के काम में लेते हैं, तो ये दूब घास वाली वही वाली घास है, ठीक है। अगला है भूस्तरीय स्टोलन। इस प्रकार के तनों के आधार से एक पार्श्व शाखा विकसित होती है। स्टोलन यहाँ पे देखिए पार्श्व शाखा यहाँ पे विकसित हो रही है, ये पार्श्व शाखाएं हैं और जो भूमि के अंदर क्षैतिज दिशा में वृद्धि करती है। भूमि के अंदर कैसी वृद्धि करेगी, क्षैतिज दिशा में, इस दिशा में, इस दिशा में, ठीक है, क्षैतिज में वृद्धि करती है। उदाहरण के लिए कपास, पैसिफ्लोरा आदि, ठीक है, कपास और पैसिफ्लोरा इसके उदाहरण है। अगला है भूस्तारिका ऑफसेट्स। ऑफसेट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ये वाला चित्र है ऑफसेट्स का। उप ऊपरी भूस्तरी के समान भूस्तारिका भी पत्तियों के कक्ष से क्षैतिज रूप में विकसित होते हैं। ऊपरी भूस्तर यानी ये जो ये जो पहला वाला हमने देखा है रनर, ठीक है, रनर में क्या होता है, शाखाएं विकसित होती कैसे, क्षैतिज रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, ये क्षैतिज रूप से विकसित होती है, परंतु इनके पर्व पर्व इंटरनोड्स, जो इंटरनोड्स है अपेक्षाकृत छोटे और मोटे होते हैं। इनके जो इंटरनोड्स है वो कैसे होते हैं, छोटे और मोटे, ठीक है। उदाहरण के लिए जलकुंभी, ठीक है, जलकुंभी जलकुंभी जो पौधा है वो क्या करता है, इस प्रकार पानी में रहता है, आधा जमीन में और आधा वायु में। तो यहाँ पे इससे समस्या होती है किस किसको, यहाँ पे जलीय जीवों को ये ऑक्सीजन वगैरह जाने में दिक्कत करता है, ठीक है, जल में ऑक्सीजन वगैरह जाने में ये दिक्कत करता है और ये जलीय जीवों को, जलीय जीव जो रहते हैं उसमें समस्या उत्पन्न करता है, इसलिए इसे ये निकालने का कार्य यहाँ पे कर रहे हैं। ये ये जो मछुआरे वगैरह यहाँ पर देख रहे हैं आप, वो इस तरीके का ये कार्य कर रहे हैं, ठीक है। अगला है अंतः भूस्तरीय शकर्स। शकर्स हम देख लेते हैं। शकर्स ये इस प्रकार का है, ठीक है, ये इस प्रकार की, इस प्रकार के है तने। इन तनों में भूस्तरी यानी स्टोलोन के समान एक पार्श्व शाखा होती है। स्टोलोन के समान की शाखा होती है पार्श्व, ठीक है, पार्श्व शाखाएं हैं, पार्श्व शाखाएं, ठीक है, और जो ऊपर की ओर तिर्यक रूप में वृद्धि करती है, तिरछी रूप में वृद्धि करेगी। जब भी हम देखेंगे तिरछी, ये तिरछी, ये तिरछी, ये तिरछी, ये तिरछी, ठीक है, तिर्यक रूप में ये वृद्धि करती है। यह भूस्तरी की अपेक्षा छोटे या स्मॉल होते हैं, छोटे या स्मॉल होते हैं। उदाहरण के लिए गुलदाउदी आप देख सकते हैं, गुलदाउदी या क्रिसैंथेमम इसको इंग्लिश में बोलेंगे, और पुदीना है, ये पुदीना, तो ठीक है। तो इस प्रकार से ये भू अंतः भूस्तरीय यानी शकर्स के उदाहरण यहाँ पे देखने को मिले।
अगला है वायवीय तना, जो कि पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा वृक्षों में होता है या पौधों में होता है, ऐसा बोल सकते हैं। एरियल स्टेम इंग्लिश में बोलेंगे। ऐसे तने जो भूमि के ऊपरी भाग में स्थित होते हैं वायवीय तने कहलाते हैं। इन तनों में शाखाएं, ब्रांचेस, पत्तियां, लीव्स, पर्वसंधियां, इंटरनोड्स एवं फूल आदि या फ्लावर इंग्लिश में बोलेंगे आदि सभी उपस्थित होते हैं। क्या क्या उपस्थित होते हैं? शाखाएं, पत्तियां, पर्वसंधियां, फूल, ब्रांचेस, लीव्स, इंटरनोड्स और फ्लावर, ये सभी उपस्थित होते हैं इसमें वायवीय तने में, ठीक है। उदाहरण के लिए गुलाब, अंगूर, नागफनी, नींबू आदि, तो ये वायवीय तने के उदाहरण है। पहला हम देखते हैं वायवीय तने के रूपांतरण, मॉडिफिकेशन ऑफ एरियल स्टेम। स्तंभ, स्तंभ कंटक, ठीक है, स्टेम थोर्न इसको इंग्लिश में बोलेंगे। इनकी रचनाएं कठोर, रिजिड एवं कांटेदार थ्रोन होती है, जो अग, जो अग्रस्थ या कक्षस्थ कलिकाओं के रूपांतरण से निर्मित होती है, ठीक है। ये इस प्रकार से ये है क्या, स्तंभ कंटक, ठीक है, stem thorn, stem thorn, stem thorn, ठीक है, ये इस प्रकार से है और उसे, उसे निर्मित होती है। कभी-कभी इनकी कांटेदार संरचना एवं कांटेदार संरचना पर पत्तियों एवं पुष्प निकल आते हैं। कभी-कभी जो उनकी कांटेदार संरचना रहती है इसी में क्या, क्या निकल आते हैं, पत्ती और पुष्प निकल आते हैं, जैसे नींबू में, बोगनविलिया में आदि में, आदि जो है पौधों में प्राय उपस्थित होते हैं। अगला है स्तंभ प्रतान, स्टेम टेंड्रिल। कुछ पौधों में पत्ती की शाखाओं के शीर्ष भाग से पतले धागे के समान कुंडली संरचना विकसित होती है, ठीक है। शीर्ष भाग में यहाँ पर देखिए कुंडली, ये कुंडली वाली संरचना, कुंडली संरचना विकसित हो रही है, कुंडली संरचना यहाँ पे विकसित हो रही है, जिसे प्रतान कहा जाता है, टेंड्रिल कहा जाता है, ठीक है। ये किसी आधार से लिपटकर कमजोर तने वाले, किसी आधार से लिपट कर क्या है, कमजोर तने वाले पौधों का आरोहण में सहायता प्रदान करते हैं। और उदाहरण के लिए हम देखते हैं लौकी और अंगूर, ठीक है, लौकी और अंगूर ये स्तंभ प्रतान के यहाँ पे एग्जाम्पल है, ठीक है। अगला है पर्णावृंत, फाइकोक्लेड। कई मरुविद पौधे जैसे यहाँ पर हम देखते हैं नागफनी, काजुराइना, कैक्टस, इस प्रकार से जो पौधे हैं इनका तना चपटा यानी फ्लैट, बेलनाकार, सिलेंड्रिकल और गोलाकार राउंड शेप में वह हरे रंग का होता है। इन इसकी पत्तियां रूपांतरित होकर कांटे, स्पाइंस अथवा शल्क पत्रों स्केल्स में परिवर्तित हो जाती है। यह तनों में होने वाली जल की हानि को रोकता है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं नागफनी और नागफनी और दूसरा एग्जांपल यहाँ पे है काजुराइना और कैक्टस, ठीक है। अगला है पर्व, पर्णाभ पर्व यानी क्लैडोड्स हम देख लेते हैं। क्लैडोड सामान्यतः कुछ पौधों की पर्व संधियों से छोटी हरी बेलनाकार या चपटी शाखाएं विकसित होती है जो स्वतः शुल्क, शुल्क नहीं, सॉरी, शल्क पत्र में परिवर्तित हो जाती है।
यह परिवर्तन पौधों में वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए प्रयुक्त होता है और इस प्रकार के रूपांतरण को पर्णाभ पर्व यानी क्लैलोट्स कहा जाता है। उदाहरण के लिए सतावर, एस्पार्जी एस्पार्जियस, ठीक है, रस्कस, ये इसके एग्जाम्पल है पर्णाभ पर्व के। अगला है पत्र प्रकालिका, बुल, बुलबिल, ठीक है। कुछ पौधों की कटस्थ कक्षस्थ और पुष्प कलिकाएं विशेष विशेष छोटे आकार से रूपांतरित हो जाती हैं जो पत्र प्रकलिका कहलाती है। मुख्य पौधे से अलग होकर ये भूमि में गिर जाती है। ये जो है क्या होती है, मुख्य पौधे से अलग होकर कहाँ गिर जाती है, भूमि में, तथा अनुकूल मौसम में विकसित होने होकर नए पौधे का निर्माण करती है। उदाहरण के लिए प्याज है, लहसुन है, ये इसके उदाहरण पत्र प्रकलिका की, ठीक है, बुलबुल के। तो ये थे तने से संबंधित टॉपिक जो कि हमने अच्छे से डिस्कस किए। तो ये थे आज के जीव विज्ञान से संबंधित टॉपिक्स, ठीक है। I hope आपको समझ में आए होंगे, और यदि समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपको वीडियो लेक्चर पसंद आए तो, तो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये चीज़ आपको पसंद आई, और यदि पसंद आई तो आप आ, ये लेक्चर या फिर ये वीडियो पसंद आया तो आप लेक्चर को लाइक करें या वीडियो को लाइक करें, या फिर आप इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ जिन्हें इन्हें सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। और साथ ही साथ यदि आप चैनल की मेंबरशिप लेना चाहते हैं, यानी चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके लिए आपको कुछ प्लान्स दिए गए, one ninety nine, one two ninety nine और थ्री नाइन्टी नाइन के प्लान्स हैं यहाँ पे, जिससे आप जो बाकी जो लेक्चर अभी सिर्फ ज्वाइन मेंबरशिप ज्वाइन मेंबरशिप वालों को दिए गए, यानी जिनने मेंबरशिप ज्वाइन किए उन मेंबर्स को दिए गए हैं, वो भी आप देख पाएंगे, ठीक है। तो अपने अनुसार आप इस प्लान को ले सकते हैं और बाकी जो सारे सारे जो लेक्चर्स जो लॉक किए गए हैं वो आप अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे संबंधित चीज़ें आपको देखना है तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दी गई है ज्वाइन से संबंधित, आप उस ज्वाइन की लिंक से आप ये सारे डाउट्स अपने क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Unacademy. Let's crack it.
Unacademy लेकर आया आपके लिए फ्री प्लान्स, और फ्री प्लान्स में क्या मिलने वाला है, 500 से ज़्यादा Free Live Classes यहाँ पे हो रही है हर वीक, और एमपी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे लिया जा रहा है, 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और डेली और वीकली free live mock test चल रहे हैं और पेपर एनालिसिस कराया जा रहा है डेली, ठीक है। और यहाँ पे Free Live Classes हो रही है चार डिफरेंट एग्जाम को कवर करते हुए, MPPSC prelims, MP police constable, MPSI, MP jail प्रहरी। फ्री लाइव क्विज बीस हज़ार से ज़्यादा प्रश्न कवर कराया जा रहा है हर सब्जेक्ट के। और जो डेली T20 series चल रही है, T20 series मतलब बीस क्वेश्चन रहेंगे, बीस मिनट में आपको आंसर देना है, और इसके बाद ही यानी ये आठ बजे से चलती है, इसके बाद यानी साढ़े आठ बजे इसका एनालिसिस होगा, सोमवार से शनिवार तक ये सीरीज चलती है और इसका एनालिसिस टॉप एजुकेटर्स के द्वारा होगा।
M P G K and current affairs की फ्री रिवीजन कैंप यहाँ पे चल रहा है और ये टॉप एजुकेटर्स द्वारा ये चलाया जा रहा है 20 से लेकर 22 दिसंबर तक। बेनिफिट्स ऑफ प्लस subscription, यदि आप प्लस subscription लेते हैं तो इतने यहाँ पे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। कंप्लीट सिलेबस बैचेस है यहाँ पे वीकली मॉक टेस्ट के साथ। चार डिफरेंट प्रकार के सुविधाएं यहाँ पे मिलने वाली। दस फाउंडेशन दस मंथ का फाउंडेशन बैच है MPPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए, जो कि डेडिकेटेड आंसर राइटिंग कराई जाएगी यहाँ पे हर वीक, ठीक है। हर वीक में अलग अलग सेशन यहाँ पर रहेंगे और दो ईयर्स का फाउंडेशन बैच है MPPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए, जो कि डिज़ाइन किया गया है स्पेशली जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है, यानी जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है उनके लिए। 120 दिन का टारगेट बैच है यहाँ पे MPPSC प्रीलिम्स हर मंथ ये लॉन्च किया जा रहा है। तीन मंथ का तीन मंथ का बैच है ये अदर एमपी एग्जाम के लिए, MP forest service, MP police constable, MP SI और एमपी लेबर इंस्पेक्टर, जो कि लॉन्च किया जा रहा है हर मंथ। साथ ही साथ आपको बता दूं इसमें 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर पढ़ा रहे हैं जो कि डेली लाइव क्लासेस लेते हैं। 2500 से ज़्यादा लाइव क्लासेस यहाँ पे हर महीने चल रही है, covering all subject for preparation of MP MP के सारे एग्जाम और डेडिकेटेड है ये डाउट क्लियरिंग सेशन। यहाँ पे बाइलिंगुअल होंगे, हिंदी और इंग्लिश की यहाँ पे क्लासेस होगी और नोट्स प्रोवाइड कराएंगे टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे डेली प्रैक्टिस कराए जा रहे हैं, ठीक है, सभी सब्जेक्ट को मिला करके। दस मंथ का फाउंडेशन बैच में आप 22 दिसंबर से ही शुरू होने वाला है, आप, आप इसमें ज्वाइन हो सकते हैं और 10 मंथ के फाउंडेशन बैच में सारे सब्जेक्ट यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। टॉप एजुकेटर्स के बैच में आप शामिल हो सकते हैं। लक्ष्य MPPSC एसआई जो तीन महीने का फाउंडेशन बैच है एमपीएसआई के लिए, आप इसमें भी एनरोल हो सकते हैं और ये 21 दिसंबर से शुरू हो रहा है। लक्ष्य एमपीएसआई का जो बैच है उसमें इतने सारे सब्जेक्ट कवर होने, यानी सभी सब्जेक्ट यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं। तीन मंथ थ्री मंथ्स का फाउंडेशन बैच है यहाँ पे एमपीएसआई के लिए। आपको करना क्या होगा, आपको Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और प्लस subscription में जाकर गेट सब्सक्राइब गेट सब्सक्राइब करना पड़ेगा और जो रेफरल कोड यहाँ पे दिया जाएगा आपको यूज़ करना है SARKAR10 और अपने अनुसार एक महीने, तीन महीने, छः महीने और बारह महीने के अनुसार ये आप प्लान ले सकते हैं और अपने जो टॉप एजुकेटर्स है उसमें एनरोल कर सकते हैं। Download Unacademy app now to crack MP exam and Vyapam exams. Let's crack it.